आज की वीडियो में आपको बताने वाले हैं systemic प्लस contact फंगीसाइड के बारे में, जो है carbendazim 12 परसेंट और mancozeb तिरसठ परसेंट डब्ल्यू का एक कॉम्बिनेशन है। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं upl कंपनी की साफ फंगीसाइड। अधिकतर किसान लोग जो upl का साफ फंगीसाइड है यानी carbendazim 12 परसेंट प्लस mancozeb तिरसठ परसेंट जो कि डब्ल्यूपी फॉर्म में आती है, इसका उपयोग सीड्स ट्रीटमेंट यानी बीज उपचार करने के लिए भी करते हैं और इसका स्प्रे भी करते हैं। तो बीज उपचार करने से आपको क्या बेनिफिट होंगे और यदि आप इसका स्प्रे कर रहे हैं तो कौन-कौन से फंगस को कंट्रोल कर सकते हैं और इसका कितना प्राइस पड़ता है और कितना स्प्रे करना चाहिए। यदि आप बीज उपचार कर रहे हैं तो बीज उपचार आपको क्यों करना चाहिए, क्या बेनिफिट है, संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो पर मिलने वाली है। तो स्वागत है दोस्तों आपका the advance agriculture YouTube channel में, मैं हूं आपका दोस्त शिव कुमार। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। upl कंपनी का साफ फंगीसाइड यह एक systemic के साथ साथ contact fungicide है और इसमें जो कॉम्बिनेशन है carbendazim 12 परसेंट प्लस mancozeb तिरसठ परसेंट जो कि डब्ल्यू पी यानी पाउडर फॉर्म में आती है। सबसे पहले तो बात करते हैं बीज उपचार, क्योंकि अधिकतर किसान भाई और इसका यूज जैसे कि ज़्यादातर बीज उपचार करने के लिए ही किया जाना चाहिए। यदि आप बीज उपचार कर रहे हैं तो सभी बीज अंकुरित होते हैं और एक दिन से लेकर तीस दिन तक यानी बुआई से एक दिन से लेकर तीस दिन तक जो बीजों में सुरक्षा कवच बन जाता है, जो लगने वाले फंगस कीटों को मुक्ति देता है, एक प्रकार का सुरक्षा कवच बन जाता है जिससे सभी बीज अंकुरित होते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि यदि आप बीजों को उपचार करते हैं upl कंपनी के हिसाब से तो सभी बीज अंकुरित होते हैं और शुरुआती अवस्था में जो फंगस लगते हैं उनको कंट्रोल कर सकते हैं आप। यदि आप बीज उपचार कर रहे हैं तो आप गेहूं का बीज, धान का, मटर का, चना, सोयाबीन, अरहर, मूंग, उड़द और सभी प्रकार के बीजों को आप उपचारित कर सकते हैं। यदि आप बीज उपचार कर रहे हैं तो एक क्विंटल बीजों को आप 500 ग्राम upl कंपनी के साफ फंगीसाइड से उपचारित करें। उपचारित करने के बाद आप आधा घंटे तक यानी 30 मिनट के आसपास तक छाव में सुखाना चाहिए, उसके बाद आप बुआई कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं फंगस कंट्रोल के लिए आप इसको स्प्रे भी कर सकते हैं। यदि आप upl कंपनी के साफ को स्प्रे कर रहे हैं तो कौन-कौन से फंगस को आप कंट्रोल कर सकते हैं, इसको आप लगभग सभी प्रकार की क्रॉप पर स्प्रे कर सकते हैं। तो आइए बात करते हैं कौन-कौन से फंगस को आप कंट्रोल कर सकते हैं। एंथ्राक्नोसिस, पाउडरी मिल्ड्यू, इसके अलावा blast, early blight, black rot, इसके अलावा यह ब्लाइट को भी कंट्रोल करता है, फ्रूट रोट को भी कंट्रोल करता है, लीफ स्पॉट्स, इसके अलावा downy mildew, blast, collar rot और ड्राई रूट को यह कंट्रोल करता है। यानी ब्लाइट को यह बहुत ही अच्छे तरीके से कंट्रोल कर लेता है और डाउनी और पाउडरी मिल्ड्यू को भी यह कंट्रोल करता है। यह रस्ट को कंट्रोल नहीं करता है। तो आइए बात करते हैं, आप लगभग सही प्रकार की क्रॉप पर आप इसको स्प्रे तो कर सकते हैं, लेकिन इसका डोज क्या है। इसका डोज है 15 लीटर पानी में 40 से 50 ग्राम स्प्रे करना चाहिए और प्रति एकड़ 150 लीटर पानी आपको 400 से 500 ग्राम यदि आप स्प्रे करेंगे तो काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। यह दो प्रकार से काम करता है, यानी systemic तरीके से भी काम करता है और contact तरीके से भी काम करता है, क्योंकि इसमें कॉम्बिनेशन है carbendazim का और mancozeb का। अब बात कर लेते हैं इसके प्राइस के बारे में। तो इसका प्राइस एक के जी का प्राइस छः सौ रुपये के आसपास आ जाता है और प्रति एकड़ खर्च यही कोई तीन सौ रुपये के आसपास पड़ता है। रिजल्ट टाइम भी बीस दिन के आसपास है। तो आप बीज का उपचार भी कर सकती हैं, यानी जब आप बुआई कर रहे हो तो उस टाइम आप बीजों का उपचारित करके, यदि बीज उपचारित करके बुआई करेंगे तो सभी बीज अंकुरित होंगे। सभी बीजों की जो सेहत है शुरुआती अवस्था में अंकुरण सही अच्छे तरीके से होगा, सेहत भी मजबूत रहेगी और अंकुरण भी क्षमता युक्त रहेगा। इसके अलावा यदि आप इसको स्प्रे कर रहे हैं तो जो मैंने वीडियो पर लगभग जितने प्रकार के फंगस बताए हैं उन फंगस को आप आसानी से कंट्रोल कर सकते हैं। वीडियो से जुड़ी यदि कोई समस्या है या फिर आप किसी और प्रकार से कोई जानकारी चाहते हैं तो आप कमेंट्स में सवाल या सुझाव लिख के जरूर भेजें। आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।